हेलो दोस्तों तो आज हम बनाएँगे क्रंची क्रंची चॉकलेट बॉल्स। तो ये होममेड है और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई हैं। तो अगर आप बनाएँगे ना तो सच में मन खुश हो जाएगा इनको टेस्ट करके। तो चलिए हम बनाते हैं कुछ होली स्पेशल। तो होली में नया नया कुछ स्पेशल ट्राई करते हैं। तो हम बनाएँगे चॉकलेट क्रंची बॉल्स। तो इसके लिए हम लेंगे कुछ पीनट्स। तो हमने लिए हैं यहाँ मूंगफली के दाने पीनट्स। तो इनको बहुत ही हल्के हाथ से एकदम धीमी आंच में भून लेना है। तो हल्का ब्राउन होने तक इनको अच्छे से भून लेना है। भूनने के बाद हम इसे बाहर निकाल लेंगे और थोड़ा ड्राई होने देंगे। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो ऐसे हम इन्हें क्रश कर लेंगे। तो हमें इनका छिक्कल निकाल देना है और ऐसे बारीक बारीक दाने जैसे क्रश कर लेना है। अभी हम लेंगे ओरियो बिस्किट और हम इनको खोल करके बिस्किट अलग और इनके अंदर की क्रीम जो है अलग कर देंगे। तो दोस्तों, सारी बिस्किट की क्रीम अलग निकाल लेनी है। और ये बिस्किट की जो क्रीम है, इसे आप रखिए तो इसका भी बहुत अच्छा यूज़ होगा। बट मैं इसका यूज़ नेक्स्ट वीडियो पर आपको बताऊंगी। तो सारे बिस्किट को तोड़ लेना है और एक मिक्सी के जार पे इसको पीस लेना है। तो बढ़िया सा इसका पाउडर बना लेंगे। हल्का दानेदार पाउडर बना लेना है।
हम लेंगे दूध रूम टेम्परेचर का। तो बहुत ही हल्का हल्का दूध थोड़ा थोड़ा सा डाल के मिक्स करेंगे। तो ध्यान दें, दूध बिल्कुल थोड़ा थोड़ा डाल के मिक्स करें और जब दूध पूरी तरह से मिक्स हो जाए और अब आपको लगे कि ड्राई है तो आप फिर दोबारा ऐड करें। अदर विदाउट मिक्स किए आप उसे ऐड नहीं करें, वरना जितना भी टेक्सचर है ना तो बहुत ही ज़्यादा पतला बन जाएगा। तो हमें इसे ऐसा बनाना है जैसे थोड़ा आटा आटा के दो जैसे मतलब हलवे के जैसा तो इतना होना चाहिए, इससे ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। तो इधर हमने चॉकलेट पिघला ली है तो हमने लिया है कंपाउंड, डार्क कंपाउंड, और उसको गुनगुने पानी पे उसका जार रख दिया, गुनगुने से थोड़ा ज़्यादा गर्म। उसके ऊपर हमने चॉकलेट का जार रखा और वो पिघला लिया। इसके बाद हमने जो नट्स क्रश किए थे उस पर कुछ चॉकलेट मिक्स की। तो हमें चॉकलेट इतनी मिक्स करनी है कि जैसे हम इसके बॉल बना लें। तो बॉल लिक्विड नहीं होने चाहिए, थोड़ी ड्राई ड्राई बनने चाहिए, हल्के हाथ से पुश करके बनाना है। ये देखिए, तो ज़्यादा अगर लिक्विडी बना लेंगे तो वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाएँगे, इसलिए थोड़ा सा ड्राई बनानी है। इधर हम लेंगे ओरियो बिस्किट से बनाया हुआ जो बैटर है उसको लेंगे, उसको हाथ में फैला लेंगे और उसके अंदर एक एक बॉल डालते हुए सभी को आपस में सेट करके एक बॉल बना लेंगे, एकदम चिकना सा बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो आप देख ही सकते हो ये बॉल बना ली है। मैंने थोड़ा सा इन्हें लंबा किया है अंडाकार टाइप में, थोड़ा सा लंबा अंडाकार टाइप में। तो ये देखिए सभी बन के तैयार हो गए। अभी हम इनको फ्रिज ऑफ करेंगे, तो हम फ्रिज में इसको मिनिमम आधे घंटे के लिए रख देंगे। आधे घंटे बाद मैंने इसे निकाल लिया है और इन पे मैंने पिनअप की है। ये देखिए एक एक लकड़ी हमने इसमें पिनअप कर दी है, टूथपिक, और इससे हमें चॉकलेट में डिप करने में आसानी होगी। आप चाहो तो डायरेक्ट डिप करके प्लेट में निकाल सकते हो, बट टूथपिक से आप डिप करोगे तो अच्छे से आपको चॉकलेट उस पर सेट करने में आसानी होगी। तो हमें सभी को चॉकलेट में डिप कर लेना है, क्योंकि ये पहले से ठंडे हैं इसलिए चॉकलेट में डिप करने के बाद जल्दी ही ये ड्राई हो जाएंगे। तो ये देखिए सारे ड्राई हो गए हैं। थोड़ी देर के लिए आप चाहो तो फ्रिज कर दो इनको।
तो ध्यान रहे, इन्हें फ्रीजर में नहीं डालना, फ्रिज में डालना है। इसके बाद सारी टूथपिक निकाल लेनी है और ये सुंदर सुंदर चॉकलेट क्रंची बॉल बनके तैयार हो गए हैं। तो अभी हम लेंगे वाइट चॉकलेट और उसको पाइपिंग बैग पर डाल के गुनगुने पानी से पिघला करके पाइपिंग बैग में डालेंगे और पाइपिंग बैग को गर्म पानी में डाल करके उसे पिघला लेंगे और इनके ऊपर ऐसे डिज़ाइन बनाते हुए, लाइन बनाते हुए डेकोरेट कर देंगे। सो बहुत ही टेस्टी एंड सुंदर सी चॉकलेट क्रंची बॉल तैयार हो गई। तो इसके अंदर जो पीनट है वो एक बहुत ही क्रंची सा, बहुत यूनिक सा क्रंची सा चॉकलेटी फ्लेवर देंगे। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुए हैं। तो आप इस होली में एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर कुछ नया लेके। और प्लीज़ जाते जाते लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए अगर आपको मेरी बनाई हुई रेसिपी पसंद आई तो। तो सच में बहुत ही डिलीशियस बनी है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिए और बहुत ही पेशेंस के साथ आप ट्राई करेंगे तो बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। तो ये देखिए, इसको ऐसे कट कर लेनी है। तो ये देखिए, आपको ऊपर चॉकलेट की पतली लेयर भी दिख रही होगी और अंदर का भी बैटर दिख रहा होगा। तो देखिए, ये देखने में ही कितनी टेस्टी लग रही है, तो खा के तो मज़ा ही आ गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर कुछ नया लेके। बाय बाय और प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Bye bye.